हाई फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल सी टेटी एंड टेटी प्रेशन में और आज की इस वीडियो में मैं यूपी टेटी के लिए पर्यावरन अधिन के इंपर्टेंट नोट्स को लेकर आई हूँ यह नोट्स यूपी टेटी के सिलेवस पर आवार देख सकते हैं तो इसारी नोट्स आपको इन्पी टेट में सीटेट में काफी अच्छे माट्स दिलाएगा तो आई सुरू करते हैं कि कि सबसे पहले हम लोग और शैनिक के बारे में जानते कि और सैनिक होता क्या है तो ओर सैनि जो है एक गंद हीन और स्वाध रहित उपधात है नहीं स्वाध है नो गंद है और या प्रीठीवी इसके बढ़ जाने से होता है ठीक है भारत में गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के कचारिय छित्रों के भूजल में और शेनी की सांदर्ता अधिक पाई जाती है और भारत में गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसके कचारिय छित्रों में भूजल में और शेनी की जल प्रदूशन इसके वज़ा से और शेनी की वज़ा से पस्ची मंगाल में है और इसके पस्चात हमारे बिहार में उत्तर प्रदेश में और जारखंड में भी है ठीक है आप चलते हैं किन्वन किन्वन होता क्या है सबसे पहले इसको देखते हैं किन्वन एक इस्टिल कारवनी के कारण दूद से दही बनता है सरविक योगी कमें विघटित हystem जाते हैं और दूद से दही बनना एक शाय出来 कंदो में ऑनी और लिक्टोवगिस जिवान एक газ कारण दूद स्विक बनता है ठीक है नेक्स्ट है जीव संरक्षन अधिनियम 1972 भारत सरकार द्वारा बन जीवों के अवैद सिकार को रोकने के लिए एबं पौधे के संरक्षन नेतु भारत सरकार द्वारतिये बन जीव संरक्षन अधिनियम 1972 पारित किया गया था तो यह क्यों पारित किया गया था पौधो एवं जीवों के अवैद सिकार को रोकने के लिए और पौधों के सनक्षन ये तू ठीक है बना कब 72 में यह अधिनियम बना और यह अधिनियम जो है जम्मू कस्मीर में नहीं लागू होता है जम्मू कस्मीर को छोड़ कर यह भारत क सबी राजियों में लागू होता है जम्मू कस्मीर में अपना बनेजीव अधिनियम अलक्षाइटी है इसके बाद भागो की घटती संक्या को देखते हुए अब हम इसके संरक्षन ने तू भारत सरकार द्वारा 9 अप्रेल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर की सुरुआत की केवल इसके अंतरगत नौब अभ्यार अशामली थे लेकिन धीरे धीरे इसकी संख्या बढ़ती गई और बर्तमान में इसकी संख्या 32 हो गई है अब फूलो की घाटी राश्ट्रिये पार्क पूलो की घाटी एक राश्ट्रिये पार्क है जो उत्राखंड के पस्मी हिमाले चेत्र में इस्तित है या उत्राखंड के पस्वी हिमाले चेत्र में इस्तित है और यूनेशको ने इसे विश्चु धरोहर अस्थल की रूप में घोसित किया है और इनुशको फूलो की घाटी राश्ट्रे पार्क को विश्चु धरोहर अस्थल की रूप में घोसित कर दिया और सर्प्रथम इस घाटी का पता ब्रिटीज प्रवातारोही फ्रैंक इस स्मीथ एवं आर इल डोल्ड शर्वर्थ ने लगाया था यहां 500 से भी अधी फूलों की प्रजाती पाई जाती है इसकी बाद गंगा नदी के बारे में जानकारी हासिल करेंगे गंगा नदी जो है भ कहां से गंगा नदी उत्रा खंड इस्थित गंगोत्री गलेशियर हिमनल से ठीक है इसे भारत का पवित्र नदी कहा जाता है इस बात तो हम सभी जानते हैं और मीठे जल में पाये आजाने वाला जो दूरलव डॉल्फिन होता है यह गंगा नदी में ही पाया जाता है जब उत्तर प्रदेश बिहार जारखंड एवं पस्चिम बंगाल में इसके बाद एल पीजी क्या होता है एल पीजी एक तरली क्रिप पेट्रॉलियम गैस है जो प्रोपेन एवं ब्यूटेन का मिसरन है और यह कारवन डायक साइड के तरजन को कम करता है और यह स्वक्ष इंदर का एक रूप है तो यहां पर नोट्स हमारा समापत होता है अगे की वीडियो में मैं और भी इंपर्टेंट नोट्स को लेकर आऊंगी यह नोट्स आपके सीटेट के लिए भी हेल्फुल होगा क्योंकि NCRT syllabus पर ही आधारी थे नोट्स है तो अगर आप मेरे चैनल पर नए ह प्लाब